Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा ग्राफ बनाने, ग्राफ खींचने, जिससे कि आपका पाँच नंबर से पूछता है बोर्ड एग्जाम में। अगर आपको पूरा ग्राफ सीखना है तो इस वीडियो को पूरा देखना है, नहीं तो अभी बंद कर दीजिए वीडियो को अगर नहीं सीखना है तो। ठीक, सीखना है तो पूरा देखिएगा। देखिए दोस्तों, इस प्रकार आपको समीकरण दे देगा कि रैखिक समीकरण युग्म x plus Y बराबर सात तथा two x minus three y बराबर नाइन का आलेख खींचे या ग्राफ खींचे, ठीक ना, कुछ भी दे सकता है, लेकिन दो गो आपको समीकरण देगा। अंक कुछ भी हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर समझ गए, एक समीकरण को हल करना सीख गए तो आप किसी भी समीकरण को हल कर पाएंगे, ठीक ना। चलिए, क्या दिया है, x plus Y बराबर सात, इसको मान लेंगे समीकरण एक, ठीक ना, समीकरण एक, ठीक। दूसरा जो समीकरण रहेगा two x minus three y बराबर नौ, कुछ भी हो सकता है आपका दूसरा समीकरण, इसको मान लेंगे दो, ठीक ना, ठीक ना, इसको दो मान लेना है, ठीक। शुरुआत से आपको मैं आप बता रहा हूं, ठीक ना। देखिए ग्राफ खींचने से पहले आपको x और y का मान निकालना होता है, तो x और y का मान अगर निकाल लेते हैं तो ग्राफ आसानी से खींच लीजिएगा, ठीक। तो पहले निकालना पड़ेगा। आप किसी को भी समीकरण एक समीकरण दो मान सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो पहले चलेंगे समीकरण एक से, ठीक ना, समीकरण एक से, ठीक ना, इस प्रकार लिखना आपको। समीकरण एक क्या है, x plus Y बराबर सात, ठीक ना। तो दोस्तों देखिए, इसमें आप x बराबर निकालिए या y बराबर निकालिए, कोई दिक्कत नहीं। तो हम x बराबर आपको सिखा रहे हैं निकालने। X बराबर क्या हो जाएगा सात, y इधर प्लस में तो इधर क्या आएगा, माइनस में आएगा ना। आपको पता होगा कोई भी संख्या अगर बराबर की विकल्प प्लस में है तो उधर जाके माइनस हो जाता है, अगर इधर माइनस है तो उधर जाके प्लस हो जाता है, आपको पता ही होगा, ठीक। तो अब देखिए आपको क्या करना है, x और y का दो दो टेबल बना लेना है। क्या बना लेना है, टेबल, ठीक ना। इसमें मान निकालेंगे हम लोग, ठीक। टेबल बना लिए। अभी जो x बराबर हमें x बराबर क्या आया है, सात घटा y, तो इसको थोड़ा इधर रफ करते हैं, ठीक ना। X बराबर क्या आया है साथियों कि सात घटा y, ठीक। अब ये जो सात घटा x है, y है, ये y के जगह आपको अपने मन से मान रखना है। आप अपने मन से कुछ भी मान रख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि जीरो रख सकते हैं, एक रख सकते हैं, दो रख सकते हैं, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, कुछ भी रख सकते हैं। माइनस भी, भी रख सकते हैं, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, कुछ भी रख सकते हैं, बस आपका हल हो जाना चाहिए। और ये जो ग्राफ कॉपी है इस पे आपका एडजस्ट हो जाना चाहिए। आगे आपको समझ में आएगा कैसे एडजस्ट करना है, ठीक है ना। वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखते रहिए। अब देखिए हमें, हम क्या करते हैं, इसमें y बराबर ना एक रख देते हैं, y बराबर एक, यहाँ y बराबर एक रखना है तो y की जगह एक लिख देना है। Y बराबर एक रख दिए तो क्या हो जाएगा, सात घटा y की जगह क्या रखे, एक रखे। आप दो भी रख सकते हैं, तीन भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मान सबका अलग अलग होता है, बाकी ग्राफ पे आंसर वही जाता है, ठीक ना। तो अब सात में से एक घटेगा तो छह बचेगा, छह जो बचा किसका मान बचा, x का ना, क्योंकि x बराबर दिया है ना सात घटा हुआ है, तो x का मान छह आया तो छह लिख देंगे, y का मान एक रखे तो x का मान छह आया। फिर इसी समीकरण को कम से कम दो गो मान निकालना है, बहुत लोग तो तीन गो मान निकालता है, तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, दो गो निकालिए या तीन गो निकालिए, जब ग्राफ हल हो रहा है तो क्या दिक्कत है, ठीक। तो फिर वही x बराबर सात घटा हुआ है। अब की बार कुछ अलग मान, अगर आप एक रख दिए हैं तो दूसरा मान रखिए, तीसरा मान रखिए, ठीक ना। तो चलिए हम अब की बार दो रख देते हैं, y की जगह दो, क्या हो जाएगा, सात घटा y की जगह दो रखे हैं तो सात में से दो घटेगा पाँच, x का मान क्या निकला अब की बार पाँच निकला, तो x की जगह पाँच लिख देंगे। Y का मान दो रखे तो x का मान पाँच आया। देखिए इधर हम रफ कर रहे हैं, आप लोग तो चाहे तो अगर आपका कैलकुलेशन बेस्ट है तो डायरेक्ट यहाँ मान रखिए एक रखेंगे, सात में से एक घटेगा छः एक्स का मान, y का मान दो रखेंगे तो सात में से दो घटेगा पाँच एक्स, डायरेक्ट भी कर सकते हैं। लेकिन हम आपको पूरा विस्तार से समझा रहे हैं, बहुत ऐसे विद्यार्थी है जो कमजोर होते हैं, डायरेक्ट नहीं समझ पाता है, इसलिए मैंने बोला कि वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन शुरू से देखना आपको, ठीक। उसके बाद ये आपका समीकरण एक है जो है हल हो गया। अब दूसरा समीकरण जो दिया है इससे चलेंगे, चलेंगे समीकरण दो, समीकरण दो, समीकरण दो क्या है कि two x minus three y बराबर नौ, तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा नौ, ये माइनस में तीन वाई है अब की बार, तो इधर आएगा प्लस में तीन वाई होगा, ठीक है ना। हम पहले भी बताए हैं कि जो इधर बराबर की बगल माइनस में रहेगा उधर प्लस होगा, और जो प्लस में है वो माइनस में होगा, ठीक है ना। अब हमें देखिए इस समीकरण में x के बगल में कुछ नहीं था, लेकिन इस समीकरण में x के बगल में दो है, तो हमें दो हटाना होगा तब ना x का मान निकलेगा। तो x बराबर क्या हो जाएगा नौ प्लस तीन वाई बटे में ये दो आ जाएगा, ठीक, बटे में ये दो आ जाएगा।
अब ये आपका x बराबर निकल गया, ठीक है ना। तो अब यहाँ लिख देंगे x और y, ठीक है ना, x और y दो को टेबल बनाना है समीकरण का, हम पहले भी बताए हैं आपको, ठीक ना। अब देखिए इसको भी थोड़ा रफ करेंगे, ठीक ना। हम रफ करते हैं आपको बेहतर तरीका से समझाने के लिए, ताकि आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। तो x बराबर क्या है साथियों, x बराबर आया है नौ प्लस तीन वाई बटे दो आया, ठीक। अब देखिए दोस्तों, यहाँ y के जगह आपको मान रखना है, y के जगह ऐसा मान रखना है। अब इसमें तो देखिए बटे में नहीं था, लेकिन इसमें बटे में है, तो y की जगह ऐसा मान रखना है कि दो से पूरा पूरी कट जाए जोड़ घटा करके, ठीक ना। चलिए मैं आपको समझाता हूँ। हम क्या बताए थे कि y की जगह आप एक दो तीन चार पाँच कुछ भी रख सकते हैं, माइनस में भी एक दो तीन चार पाँच रख सकते हैं, ठीक, जीरो भी रख सकते हैं, हम बताए ना। तो आपको चुनना है, आपको चुनना है ऐसा मान कि जोड़ घटा करके दो से पूरा पूरी कट जाए। इसमें देखिए बटे में नहीं था तो कुछ भी रखे तो कट गया, आंसर निकल गया, ठीक। तो चलिए हम y की जगह ना एक रख के देखते हैं, y की जगह एक, तो क्या हो जाएगा नौ प्लस दो, सॉरी तीन है, तीन, ठीक ना, तीन, तीन y है तो यानी कि तीन गुना y है, तो y की जगह क्या रखे हम, एक रखे हैं ना। अब बटे में क्या है, दो है। अभी हो जाएगा नौ गुना नौ प्लस है दोस्तों, ठीक ना, प्लस नौ प्लस तीन एका तीन बटे दो, नौ तीन बारह बटे दो, छः बार में कटा, छः बार में कट गया। x का मान क्या निकल गया, छः, ठीक ना, x का मान क्या निकल गया, छः। अब फिर दूसरा मान रखना है, कुछ भी देखिए हम एक रखे तो कट गया, दो रखते तो भी कट जाता, क्योंकि तीन दूनी छः, नौ छः पंद्रह, नहीं तब पूरा नहीं कटता। अगर यहाँ दो रख देते y के जगह तो तीन दूनी छः, नौ छः पंद्रह, पंद्रह में दो से भाग देते साढ़े सात आ जाता। साढ़े सात जो है ग्राफ पे खींचने में आपको नहीं बनेगा, पूरा पूरी आपका कटना चाहिए, ठीक। पहले भी हम बताएं पूरा पूरी कटना चाहिए, जो भी नीचे में रहे उससे पूरा पूरी कटना चाहिए। चलिए एक रखे तो पूरा पूरी कट गया। अब दूसरा मान रखना है ना फिर, तो x बराबर क्या है, नौ प्लस तीन वाई बटे दो, तो नौ प्लस तीन y की जगह क्या रखे अब की बार, y की जगह माइनस एक रख देते हैं, अब बटे दो। हम क्या बताएं आपको, माइनस में भी आप रख सकते हैं, ठीक ना, माइनस में भी रख सकते हैं, तो माइनस में एक रख दिए, y की जगह माइनस एक। अब क्या हो जाएगा, नौ प्लस माइनस माइनस तीन एका तीन बटे दो, अब नौ में से तीन घटेगा छः बटे दो, तीन बार में कट गया, तीन किसका मान निकला तो x का, y की जगह माइनस एक रखे तो x का मान तीन आ गया। यह आपका भी, इसका भी स्टेप पूरा हो गया। अब क्या करना है आपको, यह जो ग्राफ कॉपी मिलेगा आपको एग्जाम में, ठीक ना, लास्ट में रहेगा, कॉपी के लास्ट में रहेगा, आपको चेक कर लेना है, ठीक ना। इस पे आपको एक क्षैतिज जो है x का लाइन खींचना है और उदग्र जो है आपको y का लाइन खींचना है। चलिए हम खींच लेते हैं। देखिए दोस्तों हम खींच लिए लाइन, ये आपका हो जाएगा x और x डैश, ठीक ना। फिर दोस्तों ये हो जाएगा आपका y, ठीक ना, और y नीचे y डैश, ठीक ना। इस प्रकार आपको खींच लेना है। अब देखिए ये जो ग्राफ हुआ दोस्तों, बीच आ, जो है यहाँ जीरो होता है बीच में, x के लिए भी जीरो और y के लिए भी जीरो। उसके बाद आपका आ, जो है दायां साइड जो होता है, दायां साइड ये x का लाइन प्लस में होता है, मोटा वाला लाइन पे लिखना है। देखिए मोटा वाला लाइन जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखिए आठ, इसमें जो आठ तक एडजस्ट हुआ, इसीलिए बोले थे कि ऐसा मान रखना है कि इसमें एडजस्ट भी हो जाए, ठीक ना, पहले हम बोले थे। तो ये प्लस में इधर हुआ और x वाला जो है, जो है आपका बायां साइड जो है माइनस में होता है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, ठीक। और y वाला जो है नीचे माइनस होता है, एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः। ऊपर होता है प्लस में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस प्रकार लिख देना है, ठीक ना। अब ध्यान से आपको समझना है दोस्तों। देखिए पहला समीकरण का मान क्या है, x छः वाई एक, ऊपर नीचा देखना है, ठीक ना, x छः वाई एक, x आपका कितना है छः है, y कितना है एक, y वाला लाइन ये ऊपर वाला है ना, ये x वाला लाइन है, तो x छः और y एक, देखिए कहाँ पे मिल रहा है, तो x छः और y एक यहाँ मिल रहा है इस बिंदु पर, ठीक है ना, यहाँ मिल रहा है। इसको ऐसे बिंदु दे देना है, ऐसे घेर देना है ताकि याद रहे, ठीक ना। आपको ग्राफ जो है बोर्ड एग्जाम में पेंसिल से बनाना है, क्योंकि गड़बड़ अगर हो जाए तो आप मिटा भी सकते हैं ना। उसके बाद फिर x पाँच वाई दो, X जो है फिर x आपका पाँच है और y दो है, तो ऊपर में है दो y का और x पाँच यहाँ है, ये आपका बिंदु हो गया, ठीक। इसको मिला देना है। अब ई बिंदु और ई बिंदु समीकरण एक का है ना, इसको मिला देना है इंची से, एकदम अच्छा तरीका से आपको मिलाना है, ठीक ना। देखिए हम मिला रहे हैं, वीडियो को इसीलिए बोले थे कि आपको पूरा देखना है क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाने वाले हैं, ठीक ना। देखिए इसको ध्यान से आपको मिलाना है, कुछ भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए। मिला दिए, ठीक। ये आपका समीकरण एक हो गया, ठीक ना। और इसमें जो है आपको बिंदु भी दर्शा देना है। तो ई बिंदु क्या था, ई बिंदु था आपका छः कोमा एक, पहले x होता है छः कोमा एक, फिर y होता है, ठीक ना, याद रखिएगा। इसी में भुज कोटि पूछता है एक ऑब्जेक्टिव में, तो भुज ई हो जाएगा, कोटि ई हो जाएगा। फिर दूसरा था x पाँच और y दो, यानी कि पाँच कोमा दो, पाँच कोमा दो, बिंदु सब लिख देने से आपको पूरा नंबर मिलेगा ग्राफ में पाँच में पाँच। और समीकरण एक है तो समीकरण भी लिख देना है x plus Y बराबर सात, x plus Y बराबर सात समीकरण एक, इससे आपको पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक ना, एक भी नंबर ग्राफ में नहीं कटेगा। फिर कह रहा है दूसरा समीकरण यहाँ है, उसका मान कि x छः वाई एक, x छः और y एक, देखिए पहले वाला ही बिंदु पर आ गया दोस्तों, ठीक ना। देखिए x छः और y एक संयोग से पहले वाला ही बिंदु पे आ गया। उसके बाद x तीन y माइनस में एक है, x प्लस में तीन है, y माइनस में एक है, x प्लस में तीन यहाँ है और y माइनस में कहाँ है, नीचे है ना, ये y वाला है नीचे है माइनस में, तो x तीन और y कितना है, y है माइनस एक, तो x तीन y माइनस एक यहाँ है, ठीक ना। इसको और इसको अब की बार मिलाना है क्योंकि इस समीकरण में भी छः और एक सेम मिल गया, ठीक ना। तो अब देखिए इसको मिला देते हैं ध्यान से, ठीक ना। चलिए मिला दिए, ठीक ना। अब इस पर भी आपको बिंदु लिख देना है ताकि आपको पाँच में पाँच पूरा नंबर मिले, ठीक ना। ई भी था छः कोमा एक आया है और ई था आपका तीन, एक्स तीन और वाई माइनस एक, आप यहाँ से भी देख सकते हो। और इस समीकरण दो था, समीकरण दो क्या है, two x minus three y बराबर नौ, टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर नौ समीकरण दो, ठीक ना। इसमें आपको पूरा नंबर मिल जाएगा पूरा। अब इसमें x बराबर और y बराबर आंसर निकालना होता है। तो x बराबर क्या है, तो यहाँ देखना है कि समीकरण दो और समीकरण एक कहाँ पर काटा है। समीकरण एक, समीकरण एक और समीकरण दो को देखना है एक दूसरे को कहाँ पर काटा है। तो एक दूसरे को यहाँ काटा है तो यही आंसर होगा। तो किसके सामने काटा है, ये x अक्ष है तो छः के सामने काटा है, यानी x छः हो गया। और ये y अक्ष है ये, तो ये y, y रेखा पर देखिए तो कहाँ पर काटा है, तो y एक के सामने काटा है, y का मान एक, ये आपका आंसर हो गया। इसमें आपका पाँच नंबर, पाँच नंबर, पाँच नंबर पक्का, कोई नहीं काट सकता है आपका पाँच नंबर, ठीक ना। तो अब वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।